जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Skill StudY के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि SSC MTS and SSC Havaldar इन दोनों की पोस्टों में से कौन सी Post सबसे अच्छी होने वाली है। यहाँ पे दोस्तों आपको प्रमोशन, सैलरी और वर्क प्रोफाइल को देखते हुए यहाँ पे आपको बताया जाएगा कि इनमें से कौन सी Post सबसे अच्छी है। सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं प्रमोशन की। तो प्रमोशन में अगर दोस्तों बात की जाए हवलदार की तो बस आपका एक ही प्रमोशन होता है, जो कि आप हवलदार से हेड हवलदार बन जाते हैं। लेकिन यहाँ पे बात की जाए SSC MTS में तो यहाँ पे आपके काफ़ी अच्छे प्रमोशन होते हैं। यहाँ पे आपको तीन से चार प्रमोशन देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पे जो सैलरी स्टार्टिंग में है वो दोस्तों ग्रेड पे बिल्कुल सेम है दोनों पोस्टों का, लेकिन प्रमोशन होने के बाद यहाँ पे सैलरी अलग-अलग हो जाती है, ग्रेड पे चेंज हो जाता है। और जो आपका प्रमोशन दोनों पोस्टों पे है वो तीन साल के बाद होता है। तो यहाँ पे सैलरी बिल्कुल सेम होने वाली है, प्रमोशन का जो टाइम पीरियड है बिल्कुल सेम है, लेकिन हवलदार में सिर्फ एक प्रमोशन है और SSC MTS में आपके कई प्रमोशन हो जाते हैं। लेकिन एंड में दोस्तों बात करते हैं वर्क प्रोफाइल या जॉब प्रोफाइल की। तो यहाँ पे दोस्तों अलग-अलग काम है दोनों पोस्टों का। यहाँ पे जो SSC MTS की Post है इसमें दोस्तों आपको ऑफिस वर्क करना होता है, ऑफिस के अंदर रह के। लेकिन जो हवलदार की Post है इसे आप कांस्टेबल मान सकते हैं। जिस तरह से Delhi police constable, UP constable या मध्य प्रदेश कांस्टेबल में जो भी कांस्टेबल की वैकेंसी होती हैं उसी हिसाब से यहाँ पे हवलदार की वैकेंसी निकाली गई है। इसमें आपको अपने अधिकारी के साथ जो भी आपके ऑफिस में जहाँ पे भी आपकी पोस्टिंग होगी वहाँ के जो भी अधिकारी हैं उनकी सिक्योरिटी के लिए उनके साथ जाना, या कहीं पे भी जैसे कि इनकम टैक्स ऑफिसर है अगर आपके यहाँ तो कहीं पे भी रेड लगती है तो वहाँ पे आपको जाना पड़ सकता है। दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल निश्चित नहीं होता है कि बस आपको एक जगह काम करना पड़ सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन SSC MTS में केवल आपको ऑफिस के अंदर एक जगह रह के काम करना पड़ता है। तो दोस्तों इनमें से बात करते हैं सबसे बेस्ट Post की, तो वो है SSC MTS की, क्योंकि इसमें आपको कहीं भी जाना नहीं पड़ेगा, बस ऑफिस के अंदर रह के काम करना होगा। प्रमोशन भी यहाँ पे आपके काफ़ी अच्छे हो जाते हैं और जब आपके प्रमोशन अच्छे होंगे तो यहाँ पे आपको सैलरी भी मिल जाएगी अधिक से अधिक। लेकिन हवलदार में केवल एक प्रमोशन है तो यहाँ पे आपको सैलरी ज़्यादा अच्छी नहीं मिलने वाली है। बाकी दोस्तों आपको इन दोनों पोस्टों में से कौन सी सबसे बेस्ट Post लगती है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें अवश्य बताएं। Thank you.